शासन की मन्शा पर पानी फेरते विद्ध विभाग के अधिकारी ट्रांसफार्मर बदलवालें के लिए दरबदर भटकता किसान आत्रोश को शामबी सरकार चाहे लाख दावे करे लेकिन जमीन पर उसके दावों पर कोई और नहीं बल्कि उसके अधिकारी पानी फेर रहे है जब की सरकार दावा करती है कि जले हुए विद्ध ट्रांसफार्मर को 24 घंटे के अंदर बदला जाएगा लेकिन विद्ध विभाग के ध्रष्ट अधिकारी वो कर्मचारी अपनी मनमानी से बाद नहीं आ रहे हैं ऐसा ही मामला है कड़ा विकास खंड के ग्राम पंचायत अंदावा के मजरा पल्टीपूर में हफ्तों से जला 25 केवी का विद्ध ट्रांसफार्मर हफ्तों बेट जाने के बाद भी नहीं बदला गया जिसके शिकायत तोल फ्री नंबर पर कंप्लेन की तथा जेई से ट्रांसफार्मर की मांग की जाती है तो जेई कहते हैं कि मैंने कागस बना कर भेज दिया है जब आएगा तब लग जाएगा इधर किसान को धान की फसल को पानी न मिलने से 50 बीगे की फसल बरबादी की कगार पर खड़ी है जिससे किसान अपने आपको ठगा महसूस कर रहा है किसानों के लाख प्रियास के बावजूद भी नहीं बदला ट्रांसफॉर्मर ट्रांसफॉर्मर ना बदले जाने के कारण किसानों में आक्रोश है दूसरी तरफ पल्टीकूर में घरेलू कनेक्शन का भी ट्रांसफॉर्मर 25 दिनों से जला हुआ है जिससे ग्रामिनों को इस उमस भरी गर्मी के साथ अंधेरे में रहने को मजबूर तथा किसान फसल सींचने के लिए दरदर भटक रहे हैं वही मामले को लेकर किसान स्थानिय विदायक शीटला प्रसाथ पटेल से शिकायत की है शिकायत के बाद विदायक ने जल से जल ट्रांसफार्मर बदलवाने का आश्वासन दिया ता वार हाउस में अब तक कोई शुनाइल नहीं कहते हैं कि लग जाएगा लग जाएगा आज अ दो दूंतीन दिन में आज आए जाएगा वही आज है क्या मामला है यहां क्या कया मामला यह आज पचीशों दिन से पूका है ट्रास्फार्मा कई बार सिकाइट जेज से किये विधायक जी से किये के वर अस्वासन ही अस्वासन मिलता है कुछ आगे बहुता नहीं कि कई भीगे खेती फसल सब सूख रही है इसका कोई निरा करन हो नहीं पा रहा है कहां मामला है यह पल्टी पूर अंदावा का मामला है किसे किसी आपने सिकायद किया भी तरह हम जेज साथ कई बार कहे और अधिकारियों से भी कहें जो है लेकिन इसका अभी अस्वासन कि लावा अभी कुछ खासिन नहीं जुआ यही एक ट्रास्फार्मा जला हुआ और जला हुआ है इसे सिचाई ह होती है तो यह सामने वाला तो लाइट का है यहां सब लोग अंधेले में रह रहे हैं मिठ्टी के तेल तो मिलता नहीं है यह दीपक इसी लाइट के बहुत